साथ और वरुण एक इंटरेस्टिंग रिसर्च लेकर आए हैं। अक्टूबर के महीने में बाजार ने क्या खरीदा बेचा है, ये इंटरेस्टिंग है। और इंटरेस्टिंग ये भी है क्योंकि अक्टूबर के महीने में बाजार में रिकवरी के पहले संकेत आए थे, वैसे थोड़ा नर्म ही था, एक्चुअल रिकवरी तो नवंबर से ही शुरू हुई है। तो अक्टूबर की जो सुस्ती थी इसमें वरुण बताइए mutual funds क्या कर रहे थे?
देखिए, फंड्स तो खरीदारी कर रहे थे। आप ये देख लीजिएगा जो मंथली एसआईपी फ्लोज है वो रिकॉर्ड स्तर पे लगातार चलते जा रहे हैं और अक्टूबर में भी अगर आप देखेंगे तो करीब करीब 169 बिलियन रुपीस के आसपास की खरीदारी जो है वो बेसिकली एसआईपी फ्लोज में आए हैं। और जितने भी इक्विटी कैटेगरीज थी सबके सब में खरीदारी हुई है, कोई ऐसी कैटेगरी नहीं है, कोई ऐसी इक्विटी स्कीम नहीं है जहाँ पे बिकवाली हुई है। मैं आपको ये बता देता हूँ कि कौन से नए स्टॉक्स mutual funds की तरफ से खरीदे गए हैं, किसमें से एग्जिट किया और किसमें एडिशन किया गया है। तो नए स्टॉक्स में से सबसे इंटरेस्टिंग नाम जो मुझे यहाँ पे लगा लार्ज कैप्स में वो है वेदांता। यहाँ पे आप देखिए वेदांता लगातार 52 वीक लो पे चल रहा है और mutual funds ने यहाँ पे खरीदारी की है। इसके अलावा फैक्ट यानी कि फर्टिलाइजर कंपनी, आईआरएम एनर्जी हाल ही की लिस्टेड कंपनी है, यहाँ पे नई खरीदारी की गई है। जाहिर सी बात है नई लिस्टेड कंपनी है तो नई खरीदारी हुई है। Granules, Swan energy, BLS international और न्यूक्लियर सॉफ्टवेयर, ये वो स्टॉक्स है जहाँ पे खरीदारी की है। टोटल एग्जिट जिन स्टॉक्स में से किया है, एक तो आईडीबीआई बैंक, आईओबी, इसके अलावा अडानी एनर्जी सॉल्यूशंस, यहाँ से mutual funds ने टोटल एग्जिट किया है। India cement, Alembic limited, Apollo micro, Supriya life और हिमाद्री स्पेशलिटी केमिकल्स, ये कुछ ऐसे स्टॉक्स है जहां से पूरी तरह से एग्जिट जो है अक्टूबर के महीने में लिया गया है। काफी सारे स्टॉक्स है जहां पे होल्डिंग बढ़ाई गई है या फिर घटाई गई है। जिनमें बढ़ाई गई है उसमें देखिए बीएसई लिमिटेड लगातार स्टॉक लाइफ हाई पे चल रहा है और फंड्स यहाँ पे खरीदारी कर रहे हैं। Nazara tech, Kotak, Cipla, Coforge, Persistent, in fact जितने भी मिड कैप आईटी स्टॉक्स है वहां पे mutual funds खरीदारी कर रहे हैं, लार्ज कैप्स में बिकवाली कर रहे हैं। एडिशन में और एक क्रेडिट एक्सेस ग्रामीण है, लेकिन रिडक्शन में आप देखिए इन्फोसिस, यहां से लोगों ने पैसा निकाला है अपना। Bajaj finance, MNM, IGL, Indian hotels, United Breweries और एमटार टेक, ये कुछ ऐसे स्टॉक्स है जहां पे से पैसा निकाला गया। और एमटार टेक तो आपने देखा हाल ही के नतीजों के बाद स्टॉक की पिटाई भी हुई, लेकिन जैसे कि मैं कह रहा था कि आईटी स्टॉक्स दिग्गजों में से पैसा निकाला जा रहा है और मिड कैप आईटी में डाला जा रहा है, तो यहाँ पे आप नजर रखिएगा।
हम्म, तो ये है आपके लिए कुछ काउंटर। तो मिड कैप स्मॉल कैप में चल रही है पार्टी, चल रही है यहाँ पर, ऐसा
हाँ हाँ, पार्टी चल रही है, अच्छी खासी खरीदारी हो रही है। <laughs>
अच्छी खासी खरीदारी कर रहे हैं। चलिए, तो mutual funds तो एक्टिव हैं और अपॉर्चुनिटी वही होती है जब बाजार में थोड़ा डर का माहौल हो या कमजोरी हो तो अच्छे स्टॉक्स उसी समय खरीदने का मौका मिलता है।